पंच कर्मा, फाइफ कर्मा, फास्ट इस वमन, वमन, इमेसिस, वमिट कर्मा, कफ दोश में, कफ आयरवेग बोलता है, कफ आपके छाती में रहता है, उर्ध जत्रूगत रहता है, वमिट करना मतलब उपर से हम दोश को उल्टी के दवारा निकाल रहे हैं, इसलिए ये कफ में यूज़ होता है, पर्टिकुलर हर पांच कर्म के लिए तीन विधान होते हैं, प्रीफॉंक्स, पूर्फ कर्म, प्रधान कर्म और पश्चात कर्म, पूर्फ कर्म में हम स्नेपान कराते हैं, अभ्यंग करवाते हैं, स्नेहन स्वेदन होता है, प्रधान कर्म में जो भी हमारा प्रधान है वमन, विरेचन वस्ती वो होता है, पश्चात कर्म में कुछ हमको डाइट फॉलो कर भी होती है, कुछ बोडी का रिगुलेशन होते है वो करना होता है, जैसे वमन में, मैंने जैसे बताया, it's about vomiting, it's about emesis, it's about releasing the cough from our body. So it is very beneficial in migraine, very beneficial in cold and cough, very beneficial in enhancing your lung capacity, very beneficial in sinusitis.